हाथ की उंगलियों पर आ जाने वाला ये लाल निशान किस बात का संकेत करता है? हाथ की उंगलियों पर ये मेहंदी कासा कलर लेकर के छोटे छोटे धब्बे किसी एक उंगली पर दिखाई देता है? किस बात का संकेत देता है? क्या आपका कोई नुकसान होने वाला है या फिर कोई फायदा ये देने वाला है? या कोई प्रिय घटना आपके साथ में घटने वाली है या फिर कोई अप्रिय घटना का शिकार आप होने वाले है? किस तरह का संकेत देता है शुबा संकेत को दिखा रहा है या फिर अशुब संकेत को दे रहा है आखिर क्या संकेत है यह यह इस प्रकार की दुविदा यदि आपके मन में भी है दोस्तों तो इस दुविदा को आज हम मिटा देंगे और इसके बारे में जानकारी आपको पूरी लग पाएगे कि आखिर क्या है क्यों ये हाथ पर ये कलर अचानक से आ जाता है तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो color है और अचानक से हाथ पर आ जाता है हाथ की किसी भी उंगली पर आ सकता है और छोटा सा धबा ये ऐसा लगता है मानो मेहंदी कहीं से लग गई हो और अधिक तर इस वाली first finger पर ये अधिक आता है और उसके बाद में इस अनामिक पर ring finger में भी आता है जद अतर अगुठे में भी आता है तो दोस्तों ये दुविदा जो आपके मन में है इसको निशान को लेकर के वो मैं आपकी आज मिटाने वाला हूँ और बताना चाहता हूँ कि ये जो निशान है ये जब भी आता है तो आपके लिए एक शुब शंकेत को देता है यानि कि ये इस निशान का आना आपके लिए एक शुब शंकेत होता है निशिते आपके साथ कोई ऐसी घटना जो कि आपके प्रिय है और आपके लिए शुब है वो इस घटना का संकेत देता है क्या है वह घटना यह जमतने हैं दोस्तों помित्रों अधर होता ईह कि आप आ ज़िख्म उड़ते हैं तो अचानक से मुवह आध से भने जाते हैं या फिर फिर हातों को वाश करते हैं तो देखते हैं कि यह अचानक से ये क्या color लग गया है क्या ये महंदी का color कभी-कभी तो दिमाग में आता है कि ये महंदी का color है जो हलका सा छोटा सा धबा लगा हुआ है या फिर कोई color लग गया तो आप इसे मिटाने की बहुत कोशिश करते हैं साबन से, पानी से लेकिन ये मिटता नहीं है तो मैं आपको बता दूँ कि ये निशान आपके लिए शुग शंकेत हो करके आता है आपको indicate करता है किसी एक प्रिय घटना को घटने वाली है और आप इसको जब हाद धोते से में वाश करने की कोशिश करते हैं जब आदमी खड़ा उड़ता है और देखता है ये कहां से आ गया तो ये मिटता नहीं है काफी मिटाने की का आप कोशिश करते हैं लेकिन स्वता ये तीन दिन बाद अपने आप ही ये खुद ही खुद वाखुद आता है और खुद ही खुद चला जाता है, मिट जाता है तो दोस्तों ये निशान आपको इंडिगेट करता है आपके आने वाले शुब के बारे में वो शुबत तो क्या है बित्रों हर एक उंगली पर इस निशान का आना एक अलग फल को देता है यानि उसका मतलब तोरा डिफरेंट हो जाता है लेकिन सबी उंगलीों के बारे में मैं आज बात नहीं करूँगा सिर्फ इस उंगली के बारे में बात करूँगा, इस उंगली पर यदि ये निशान आ जाए, क्योंकि ये निशान कभी गोल भी होता है तो कभी हल्का चप्ता और LINE के आकार का भी होता है तो इसका आना आपके लिए धन का आना माना जाता है जी हां दोस्तों ये इंडिगेड करता है आपको मिलने वाला अचानक से जो धन है उसके बारे और ये धन किसी भी प्रकार का हो सकता है, अचालक से जीवन में धन के योग, बनने या कोई जैकपोर्ट लगे, ये धन किसी प्रकार से भी आपके पास आ सकता है, ऐसा कोई धन हो सकता है जिसकी आस आपने छोड़ दी थी, या फिर कोई मिलने वाला कोई बोनिस हो सकता है, सेलरी के टाइम पर आ सकता है, बिजनस से होने वाले बेनिफिट, प्रॉफिट को दिखा सकता है, या फिर आपको एक नई जॉब का आउफर के रूप में ये धन आपके पास आता है, या फिर दिया हुआ कोई ऐसा धन जिसकी आस नहीं थी, उसको पुनर जिवित करके और ये वो धन आपका वापिस आपके पास आ जाता है, इस प्रकार से तमाम होने वाले किसी भी तरीके के फाइदे को लेकर के रूप में ये निशान आपके हाथ में आता है, और आप देखेगा जरूर। कभी आप देखें तो ये निशान हाथ में आया तो समझें कि आपके साथ कुछ आपके पास जो है वो धन आने वाला है। और तुरंती एकाथ दिन के भीतर ही ये धन आपके पास में होता है। ये महत्व है इस महंदी के से कलर के धब्बे का या बिन्दू का जो कि आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट दिखाता है आपके लिए सुवशंकेत माना जाता है। ये वो आने वाला धन हो सकता है जिसके लिए आपने काफी स्ट्रगल किया है। ये वो धन हो सकता है जिसके लिए आपने बहुत ऐफर्ड लगाये हो। बहुत मेहनत की है प्लैनिंग की है और कई तरीके से आपने इस रुटवे को या फिर इस पैसे को धन को प्राप्त करने के लिए बहुत ज़ादा मेहनत की है वही मेहनत का रंग बन करके ये हातों में आता है और लगबग ये हर एक विक्ति के साथ में ये गटना गटती है रंग वाली अचानत से हाथ की उंगलियों में ये कलर दिखाई देता है